तीसरा लक्षण है पवित्रता खुद को पवित्र रखे, घर को पवित्र रखे कहते जितनी पवित्रता होती है उस घर में उतनी लक्षमी आती है जितनी गंदगी होगी उस परिवार में उतनी दर्यदरता आईगी जितना हो सके घर को साफ सुत्रा रखे लक्ष्मी उसी घर में आईगी न और यह सब के लिए है बई कई बाज़ा में यह बात कहती तो पती पत्नियों की और देखने लग जाते हैं घर आपका भी है गंदगी आपको दिख रहे हैं तो उटाइए कपड़ा और उस वक्त साफ कर लेजी इंतजार मत करी के कोई और करेगा घर आपका भी है घर दोनों का है और दोनों को मिल के ही समालना पड़ेगा गाड़ी के सारे पईए एक साथ चलते न या एक पईए बोलता भी मैं तो अका हूँ तू चल वो बोलेगा मैं ऐसे गाड़ी चल सकती है जिन्दगी के गाड़ी भी सारे पईए पईओ को एक साथ चलना पड़ता है तो परिवार के जितने भी सदस्य है सबको साथ में चलना पड़ता है तो तीसरा लक्षण है पवित्रता चौथा लक्षण है तपस्चर्या अब देखिए बहारी तौर से तो चमक धमक रखी लेते हैं साथ सुत्रे रही लेते हैं पर बहार से जितना चमक रहे हैं अंदर से मन उतना ही गंदा है विचार उतने ही गंदे है वाणी उतनी ही गंदी है तो विचारों को वाणी को पवित्र रखी किसी को कुछ कहने से पहले सौ बार सोचिए कि क्या कहने जा रहे हो कई बार लोग कह देते हैं कि वह इतना समय नहीं है कि सौ बार बैठ के सोचे तो एक बार इतना सोच लेना कि जो भी कहने जा रहे हो अगर वो ही मुझसे किसी ने कहा तो मुझे कैसा लगे और अगर आपको जवाब मिलता है कि मुझे अच्छा नहीं लगेगा उसको भी मत कहना क्योंकि थपड़ अमीर को मारो कि गरीब को लगता दोनों कोई जोर से ऐसा नहीं है कि एक को जोर की लगती और एक को तो आदत है तो इसलिए किसी को कुछ कहने से पहले सो बार सोचीए